पट्ट से headshot, पट्ट से, पट्ट से, पट्ट से headshot.
तो यार देखो, आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा ओपी होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कुछ ऐसी ड्रैग टेक्निक्स बताने वाला हूँ जिन ड्रैग टेक्निक्स को फ्री फायर के काफी बड़े बड़े प्रो प्लेयर्स और साथ ही में बाहर की कंट्री के काफी बड़े बड़े यूट्यूबर्स यूज करते हैं। जैसे कि हमारा राइस्टार हो गया, या फिर पागल एम टेन हो गया, या फिर हमारे वाइट ट्रिपल फोर को ही ले लो। नहीं नहीं, white triple four five drag technique दी, वो फाइव हैक टेक्निक यूज करता है। Headshot hack, no reload hack, location hack, Kalahari में बैठे बैठे बरमूदा वाले बंदे को मारने वाला हैक, यूएसपी की एक गोली से दो लोगों को headshot मारने वाला हैक। खैर देखो, फ्री फायर में अब अगर आप लोगों की गोलियां लगातार headshot नहीं लगेंगी तो सामने वाला अगले पांच सेकंड में अपनी एचपी फुल कर लेता है, क्योंकि आजकल फ्री फायर में जो कैरेक्टर है वो बहुत ही स्पीड से एचपी दे देते हैं, मतलब जैसे इनकी कोई ट्रेन छूट गई हो और पलक झपकाते ही एक मेडिकिट लग जाती है। और आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम किसी भी एनिमी को बॉडी शॉट से मारते हैं तो बिल्कुल भी मजा नहीं आता, लेकिन जब हम किसी को भी headshot मार देते हैं तो चेहरे पे एक अलग ही तरीके की स्माइल आ जाती है, मतलब मजा ही आ जाता है। और हाँ, अगर आप लोगों का headshot लगता तो है लेकिन लगातार सारी गोलियां headshot नहीं लगती तो फिर फोर्थ नंबर ट्रिक को गलती से भी मिस मत करना, क्योंकि यार फोर्थ नंबर ट्रिक में कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा उससे भी बड़ा राज छुपा हुआ है। तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता ही है ना, तो कर दो लाइक, शर्मा क्यों रहे हो। चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो, जो हमारी ट्रिक नंबर वन है वो उन लोगों के लिए जो फ्री फायर की दुनिया में राइस्टार से भी ज्यादा खतरनाक खतरनाक बॉडी शॉट मार लेते हैं। नहीं मतलब तुम्हें क्या लगा मैं headshot बोलूंगा?
ये क्या बात, ये क्या बात करता है यार।
बाय the way, ये ट्रिक उन लोगों के लिए जो अब headshot मारना सीखना चाहते हैं, क्योंकि वो लोग अब headshot खा खा कर तंग आ गए हैं।
कोई बात नहीं।
और इस ट्रिक का नाम है स्ट्रेट ड्रैग। तो स्ट्रेट ड्रैग का मतलब ये है कि अपने फायर बटन को बिना परेशान किए सीधा सीधा ड्रैग कर देना। और ये वाली ड्रैग टेक्निक आप लोगों की तब काम आती है जब आपके सामने कोई एनिमी स्टिल खड़ा हो, मतलब सीधा खड़ा हो। मतलब अगर मान लो आप लोगों को मैं बोलूं कि आप लोगों को इस ट्रेनिंग ग्राउंड में खड़े बॉट को एम पी फाइव से headshot मारना है, तो आप लोग कौन सा ड्रैग यूज करोगे उस टाइम पर? देखो मैं तो उस टाइम पर स्ट्रेट ड्रैग का यूज करूंगा, आप लोगों का पता नहीं, लेकिन कुछ लोग ऐसे जरूर होंगे जो बोलेंगे कि यार मैं तो स्कोप ओपन करके बिल्कुल टिकाकर headshot मारूंगा। तो देखो ऐसा नहीं करना है आप लोगों को। अगर आप लोगों के सामने कोई एनिमी बिल्कुल सीधा खड़ा है तो आप लोग बड़े आराम से उसकी टिकट स्वर्ग में बुक कर सकते हो स्ट्रेट ड्रैग मारकर। आप लोगों को बस कुछ नहीं करना, आप लोगों को अपने एम को एनिमी की चेस्ट से थोड़ा सा बगल में रखना है और फायर बटन को बिल्कुल सीधा सीधा ड्रैग कर देना है, जिससे कि एनिमी खत्म, टाटा बाय बाय हो जाएगा। अब देखो जो हमारी ट्रिक नंबर टू है, इसे वर्ल्ड के 99% प्रो प्लेयर्स और 0% नूब प्लेयर्स यूज करते हैं,
चले एक काम कर, दो सौ रुपए दे और पचास रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह।
जिसका नाम है rotation drag. तो आज के टाइम पे जिसने rotation drag का नाम नहीं सुना तो उसका मतलब है कि वो फ्री फायर के इलाके में अभी नया नया आया है, और जिसने नाम सुना है लेकिन वो rotation drag से headshot नहीं मार पाता तो फिर तो वो फ्री फायर का सबसे बड़ा नूब है, और जो यूज कर लेता है वो तो प्रो है।
शाबाश
देखो हम स्टिल खड़े हुए एनिमी को तो स्ट्रेट ड्रैग से बड़े आराम से headshot मार सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है ना कि आप लोगों का एनिमी हमेशा एक ही जगह खड़ा हो, क्योंकि ज्यादातर एनिमी इधर से उधर बंदर की तरह उछलते रहते हैं। rotation drag में हमें अपने फायर बटन को लेफ्ट या राइट की साइड रोटेट करते हुए ड्रैग करना होता है। मतलब अगर आप लोगों का एनिमी लेफ्ट की साइड भाग रहा है तो मतलब उसका हेड भी उसके साथ साथ लेफ्ट की साइड भाग रहा होगा, तो उस टाइम पर आप लोगों को लेफ्ट साइड से rotation drag मारना है। लेकिन वही राइट की साइड से भाग रहा है तो राइट की साइड से rotation drag मारना है। लेकिन अगर आप लोगों को एकदम परफेक्ट rotation drag से headshot मारना है तो मैंने rotation drag पे एक बहुत मस्त वीडियो बना रखी है, आप लोग इस वीडियो को पूरा देखने के बाद rotation drag वाली वीडियो को भी देख लेना। अब जो हमारी ट्रिक नंबर थ्री है वो ज्यादातर हमारे राइस्टर भैया यूज करते हैं, जो कि है ड्रैग प्लस क्विक स्विच। अब देखो इसमें होता क्या है कि आप लोग ड्रैग तो जो मर्जी करो, लेकिन आप लोगों को headshot मारने के तुरंत बाद अपने क्विक स्विच वेपन वाले बटन का यूज करना होता है। लेकिन देखो साइंटिस्टों को जितनी दिक्कत टाइम मशीन बनाने में नहीं आ रही, उससे ज्यादा दिक्कत लोगों को क्विक स्विच वेपन बटन का यूज करने में आ जाती है। मतलब क्विक स्विच वेपन वाला बटन ऑन तो कर लेंगे, लेकिन कभी उस पर क्लिक ही नहीं करेंगे, और जब क्लिक करेंगे उस पर तो फायर करने से पहले क्लिक हो जाएगा उस पर। और सबसे बड़ा सवाल जो लोगों को सबसे ज्यादा परेशान करता है वो है कि क्विक स्विच वेपन वाले बटन का यूज करने से फायदा क्या होता है।
ये क्या बात ये क्या बात करता है यार?
अब देखो मैं आप लोगों को एक किल बिना क्विक स्विच के करके दिखाता हूं और एक किल क्विक स्विच के साथ करके दिखाता हूं। अब देखो आप लोगों को अगर फर्क पता चला तो ठीक है, और नहीं पता चला तो भी ठीक है, लेकिन हाँ एक बात का जरूर ध्यान रखना कि आप लोग हमेशा अपने क्विक स्विच वेपन वाले बटन को अपने कस्टम एचओडी में लेफ्ट साइड में ही रखना, क्योंकि राइट साइड में रखोगे तो ड्रैग वाले बटन से हाथ हटाकर आप लोगों को उस बटन पर क्लिक करना पड़ेगा, जिसकी वजह से क्लिक तो हो जाएगा लेकिन ड्रैग अच्छे से नहीं होगा। और हाँ क्विक स्विच की प्रैक्टिस आप लोग ट्रेनिंग ग्राउंड में खड़े बॉट पर कर सकते हो। अब देखो जो हमारी ट्रिक नंबर फोर है, इसका मेरे दिमाग में कोई भी नाम नहीं आया, और आप लोग भी इस ट्रिक को देखने के बाद बोलोगे कि हाँ यार इसका क्या ही नाम होगा। और अगर आप लोग जब headshot मारने जाते हो तो उसमें आप लोग headshot तो मार देते हो, लेकिन सिर्फ एक दो गोली ही headshot मार पाते हो। तो इस ट्रिक को देखने के बाद आप लोगों की ज्यादातर गोलियां headshot लगने वाली है। तो देखो होता क्या है कि आप लोग अगर अपने फायर बटन के दो पार्ट कर दोगे, एक अपर पार्ट और एक लोअर पार्ट, तो अगर आप लोग अपने थंब को ऊपर वाले पार्ट से पकड़कर ड्रैग करोगे तो व्हाइट डैमेज ज्यादा आएगा और रेड डैमेज कम आएगा, मतलब बॉडी शॉट ज्यादा लगेगा और headshot लगेगा, लेकिन लगातार सारी गोलियां headshot नहीं लगेंगी। तो इसीलिए आप लोग जब कभी भी ड्रैग करने के लिए जाते हो तो उस टाइम पर आप लोगों को अपने फायर बटन को उसके नीचे वाले पार्ट से पकड़कर ड्रैग करना चाहिए। और सच में आप लोग एक बार इस चीज को ट्राई करके जरूर देखना कि आप लोग पहले फायर बटन को ऊपर से पकड़कर ड्रैग करना, फिर एक बार फायर बटन को नीचे से पकड़कर ड्रैग करना, आप लोगों को अपने आप पता चल जाएगा। और हाँ इस ट्रिक का नाम अगर आप लोगों के दिमाग में कोई आ रहा हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताना, क्योंकि मैंने तो बहुत सोचा था लेकिन मेरे दिमाग में कोई भी नाम नहीं आया। अब जो हमारी ट्रिक नंबर फाइव है, ये तो वर्ल्ड फेमस ट्रिक है और लगभग सभी प्रो प्लेयर ने इस ट्रिक को जरूर यूज किया होगा, व्हाइट ट्रिपल फोर को छोड़कर, जो कि है प्रैक्टिस। क्योंकि अगर आप लोगों की प्रैक्टिस सही नहीं होगी तो आप लोग कभी भी headshot नहीं मार पाओगे। और प्रैक्टिस भी आप लोगों को कहीं और नहीं बल्कि आप लोगों को ट्रेनिंग ग्राउंड में आकर ही करनी है, क्योंकि इसमें हर किस्म के एनिमी मिल जाते हैं, कुछ प्रो होते हैं, कुछ निहायती नूब होते हैं, और आप लोग सिंपल क्लैश स्क्वाड में जाकर भी इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। तो यार यही थी आज की वीडियो। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को प्लीज यार एक लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके ही जाना। चलता हूं, मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye।
You're never gonna make it, you're not good enough.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to?